जमीन घोटाले में मानी लांडरिंग के तहट जाज कर रही, E.D. के कार्याले में सोमवार की सुभा करीब साड़ें दस बजे ही राची के पूर्व उपायोकता आई-एस अधिकारी छवी, रंजन पहुँच गए, उनसे E.D. की पूछता चारी है, सुतरों की माने तो इस केस में पूर्व में जिरफतार सभी सातों आरोपितों के सामने ही पूछता चल रही है, जिन बिंदों पर पूर्व उपायोकता पक्ती जता रहे हैं, उन पर सातों आरोपितों से सद्यापन भी करवाया जा रहा है, आई-एस अधिकारी छवी रंजन वर्दमान में जारखंड सरकार के समाज कल्यान विभाग में निदेशक हैं, वे E.D. के तीसरे समन पर आज E.D. कार्याले में पहुँचे हैं, जमीन घोटाले में जिन सातों आरोपितों से E.D. पूछताज कर रही है, उनसे भी E.D. को आई-एस छवी रंजन के विलुद कई एहन जानकारिया मिली है, सभी सातों आरोपितों की रिमांड अवधी भी सोमवार को भी समाप को रही है, सब को सोमवार की शाम को ही E.D. की विशेश अदालत में तस्तुत किया जाएगा, जिन में से चार आरोपितों की रिमांड अवधी बढ़ाने के लिए E.D. विशेश अदालत से आग्रा करेगी। शेश तीन को नयाएक हिरासत में बिर्सामुंडा किंद्री एक कारा होदवार में भीजने की तयारी है। जमीन घोटाले में E.D. ने गर 13 अप्रैल को आएस चवी रंजन सहित 18 लोगों से जुड़े 22 ठिकानों पर एक साथ शापे मारी की थी। इस चापे मारी में E.D. को बढ़गाई के राजर सोप मिरीक्षक भानु प्रताप्रसाद के आवास में भारी मात्रा में डीद मिले थे। वही कुछ जमीन माफिया के यहां से फरजी डीद बनाने के स्टांप आदी मिले थे। क्या तलह खान हो गया और जवी रंजन जी का नात नहीं हुआ है अपसर खान का हुआ तलह खान का हुआ रिपीट हो गया इंतियाज आहमत है अपसर खान है प्रजाज खान है चलिया हो गया अपसर बोलिया नहीं का अपसर अच्छा होता है इडिका इंविश्टिकेशन जो है जो बहुत अच्छा तरह से कोई टॉट्चर वगएरा नहीं होता है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें कर दो